कनाडा में अब संघर्ष का एक नया मोर्चा खुल गया है।
बलूचिस्तान और खालिस्तानी आमने सामने आ गए हैं।
बलूच नेता करीमा बलोच की हत्या के बाद अब बलूचिस्तानियों के कनाडा के प्रधानमंत्री justin trudeau के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है।
एक तरफ जहां पर खालिस्तानी ट्रूडो के समर्थन में खड़े हैं, तो वहीं बलूच लोग ट्रूडो से ये सवाल पूछ रहे हैं कि निज्जर की हत्या पर ट्रूडो इतने आंसू बहा रहे हैं, लेकिन करीमा बलोच की हत्या पर खामोश क्यों हैं?
Over the past number of weeks, Canadian security agencies have been actively pursuing credible allegations of a potential link between agents of the government of India and the killing of a Canadian citizen, Hardeep Singh Nijjar.
Justin Trudeau ने भारत के खिलाफ जो अनर्गल प्रलाप किया है, उसकी सजा अब उनको कनाडा के लोग ही दे रहे हैं। कनाडा के अंदर काम करने वाले एक संगठन ने ही अब justin trudeau को एक चिट्ठी लिखकर काफी ज्यादा फटकार लगाई है, जो एक कनाडा के बलूच संगठन ने लिखी है। और इस चिट्ठी में justin trudeau के दोहरे मापदंडों पर खुलकर वार किया गया है। इसके अलावा कनाडा के जिस संसद में justin trudeau ने भारत के खिलाफ झूठ बोला, उसी संसद में अब ऐसा कांड हो गया है कि justin trudeau की पूरी दुनिया में बदनामी हो रही है और पूरी दुनिया justin trudeau पर हंस रही है। आखिर ऐसा क्या हुआ है कनाडा की संसद में? पूरी घटना हम आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे पंद्रह अगस्त दो हज़ार सोलह को प्रधानमंत्री मोदी के इस भाषण से, क्योंकि justin trudeau की सरकार की जो पोल खुली है, इस पूरी कहानी का एक किरदार लाल किला भी है।
मैं आज लाल किले की प्राचीर से कुछ लोगों का विशेष अभिनंदन और आभार व्यक्त करना चाहता हूं। पिछले कुछ दिनों से बलूचिस्तान के लोगों ने, गिलगिट के लोगों ने, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर के लोगों ने, वहां के नागरिकों ने जिस प्रकार से मुझे बहुत बहुत धन्यवाद दिया है, जिस प्रकार से मेरा आभार व्यक्त किया है, मेरे प्रति उन्होंने जो सद्भावना जताई है, दूर दूर बैठे हुए लोग, जिस धरती को मैंने देखा नहीं है, जिन लोगों को विषय में मेरी कभी मुलाकात नहीं हुई है, लेकिन ऐसे दूर सुदूर बैठे हुए लोग हिंदुस्तान के एक प्रधानमंत्री को अभिनंदन करते हैं, उसका आदर करते हैं, तो मेरे सवा सौ करोड़ देशवासियों का आनंद है, वो मेरे सवा सौ करोड़ देशवासियों का सम्मान है। और इसलिए ये सम्मान का भाव, धन्यवाद का भाव करने वाले बलूचिस्तान के लोगों का, गिलगिट के लोगों का, पाक के कब्जे वाले कश्मीर के लोगों का मैं आज तहे दिल से आभार व्यक्त करना चाहता हूं।
मोदी के इस भाषण के बाद पाकिस्तान अंदर से हिल गया था, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी ने सीधे उन लोगों को संबोधित किया था जो पाकिस्तान के अंदर रहकर भी भारत से प्रेम करते हैं, और इन्हीं में से एक नाम करीमा बलोच का भी था। करीमा बलोच ने प्रधानमंत्री मोदी को अपना भाई बताकर राखी का रिश्ता जोड़ा था, लेकिन उन्हीं करीमा बलोच का कनाडा के अंदर कत्ल हो गया। और इस कत्ल को लेकर ही अब कनाडा के बलूच ह्यूमन राइट्स काउंसिल ने एक चिट्ठी कनाडा के प्रधानमंत्री justin trudeau को लिखी है। इस चिट्ठी का जो विषय लिखा गया है वो बहुत ही ज्यादा दिलचस्प है। Baloch human rights council Karima Baloch के कत्ल के मामले में कनाडा सरकार की हैंडलिंग के तरीके पर चिंता जाहिर करता है। इसी चिट्ठी में बलूच ह्यूमन राइट्स काउंसिल ने justin trudeau की पोल खोलते हुए लिखा है कि बलूचिस्तान मानवाधिकारों की रक्षक करीमा बलोच की हाई प्रोफाइल और संदिग्ध मौत के संबंध में प्रधानमंत्री justin trudeau की स्पष्ट चुप्पी आज तक कायम है। कनाडा में हरदीप सिंह निज्जर की गोली लगने से हुई मौत के संबंध में हाउस ऑफ कॉमन्स में उनके जोशीले भाषणों को काफी कवरेज मिली है, लेकिन करीमा बलोच की हत्या पर चुप्पी साध ली गई है। इस चिट्ठी में जो लिखा है उसने justin trudeau को काफी बेचैन और परेशान कर दिया है। लेकिन पहले यह जानना भी जरूरी है कि आखिर करीमा बलोच की हत्या कैसे हुई। खुद को मोदी की बहन कहने वाली करीमा बलोच की कहानी सुनने से पहले करीमा बलोच का यह बयान सुनिए, जिससे उसकी बहादुरी जग जाहिर होती है।
जो आर्मी हमारे घर में घुसकर हमें मार रही है, हमारे औरतों के साथ रेप कर रही है, हमारे बच्चों को उठा रही है, उस आर्मी को वो यहाँ पे पनाह दे रहे हैं, सहूलतें दे रहे हैं ताकि वो और काबिल हो जाएं हमें मारने के। जो आर्मी जो आर्मी नाइनटीन सेवेंटी को बांग्लादेश में वार क्राइम्स में मुलव्विस रही है, जेनोसाइड में मुलव्विस रही है, लाखों बंगाली औरतों की अस्मत दरी करने में मुलव्विस रही है, वही आर्मी वो नाइनटीन फोर्टी सेवन से फोर्टी एट से बलूचिस्तान में कर रही है। वही वार क्राइम, वही जेनोसाइड, वही इज्तिमाई कब्रें, वही हमारी औरतें गांव में घुसकर औरतों को हेलीकॉप्टर के जरिए उठाकर उनको अपने आर्मी टॉर्चर सेल में रखकर उनको सेक्स स्लेव के तौर पर यूज कर रही है। वही आर्मी इकरा खालिद की आर्मी जिसे वो तहफ़्फ़ुज़ देना चाहती है।
करीमा बलोच के पास ना कोई बंदूक थी ना कोई मिसाइल, लेकिन वो पाकिस्तान की आर्मी के खिलाफ बोल रही थी। करीमा बलोच पाकिस्तान की आर्मी की उन सारी काली करतूतों और कच्चे चिट्ठे को दुनिया के सामने रख रही थी जिससे दुनिया अनजान थी, और यही वजह थी कि पाकिस्तान की आर्मी और I S I ने करीमा बलोच को टारगेट पर ले लिया।
साल दो हज़ार पाँच में करीमा बलोच को पहली बार बलूचिस्तान के अंदर उन लापता और गायब हुए लोगों के लिए विरोध प्रदर्शन करते हुए देखा गया था जिनको पाकिस्तान की सेना ने उठवा लिया था और मार दिया था। धीरे धीरे पाकिस्तान के अंदर करीमा बलोच बलूचिस्तान की आवाज बन गई थी और ये पाकिस्तान की सरकार को बहुत चुभ रहा था। आखिरकार दो हज़ार पंद्रह में करीमा बलोच कनाडा भाग गई ताकि अपनी जान बचा सकें और फिर कनाडा से ही उन्होंने बलूचिस्तान की आवाज को बुलंद किया। बलूच कार्यकर्ता ये दावा करते हैं कि पिछले बीस सालों में पाकिस्तान की सरकार ने पचपन हजार बलूच लोगों को गायब करवाया है या उनको किडनैप कर लिया है। पंद्रह अगस्त दो हज़ार सोलह को जब स्वतंत्रता दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने बलूचिस्तान के लोगों की आवाज को बुलंद किया था, तब उन्नीस अगस्त को करीमा बलोच ने ही लंदन से प्रधानमंत्री मोदी को रक्षाबंधन के दिन एक पैगाम भेजा था। उन्होंने खुद को मोदी की बहन बताकर गायब हुए बलूच लोगों के लिए आवाज उठाने का जिक्र किया था।
आपको बलूचिस्तान की बहनें एक भाई की हैसियत से मानते हैं और आपसे ये उम्मीद रखते हैं कि आप बलूच जेनोसाइड, बलूचिस्तान में वार क्राइम्स और ह्यूमन राइट्स वायलेशन के ख़िलाफ़ इंटरनेशनल फोरम्स पर बलूचों की आवाज़ बनेंगे और तमाम उन बहनों की आवाज़ बनेंगे जिनके भाई लापता हैं। हम अपनी जंग खुद लड़ेंगे, हमें आपसे सिर्फ आपका आप हमारी आवाज़ बन जाएं।
लेकिन ये सारी बातें पाकिस्तान की आर्मी और I S I के खूंखार जनरलों को बर्दाश्त नहीं हो रही थी। आखिरकार कनाडा के अंदर रणनीति के तहत पाकिस्तान के अपराधियों को बसाया गया और फिर ऐसे ही अपराधियों ने बाईस दिसंबर दो हज़ार बीस को करीमा बलोच की हत्या कर दी। टोरंटो के अंदर एक झील में करीमा बलोच की लाश मिली थी और अड़तालीस घंटों के अंदर ही टोरंटो पुलिस ने जांच पूरी कर यह कह दिया कि इस मौत में कुछ भी संदिग्ध नहीं है और तब कनाडा के प्रधानमंत्री justin trudeau ही थे, जबकि करीमा बलोच को पहले भी जान से मारने की धमकियां दी गई थी। इसी नाइंसाफी पर बलूच ह्यूमन राइट्स काउंसिल ने कनाडा के प्रधानमंत्री justin trudeau को चिट्ठी लिखकर घेरा है। इस संस्था ने लिखा है कि करीमा बलोच की असामयिक मौत जो संदेह में घिरी हुई थी, लेकिन टोरंटो पुलिस ने अड़तालीस घंटों के अंदर ही बहुत तेजी से यह निष्कर्ष ले लिया कि घटना संदिग्ध नहीं, सामान्य है। करीमा बलोच को I S I से मिली गंभीर मौत की धमकियों के बारे में कनाडाई सरकार और टोरंटो पुलिस को अच्छी तरह से जानकारी होने के बावजूद भी ऐसा हुआ और इस पर चुप्पी बनाई रखी गई। आगे justin trudeau की खालिस्तान तुष्टिकरण की नीति का पर्दाफाश करते हुए इस बलूच संस्था ने justin trudeau पर भेदभाव का आरोप लगाते हुए चिट्ठी में यह लिखा कि करीमा बलोच की हत्या की जांच सिर्फ इसलिए ही ठीक से नहीं की गई क्योंकि बलूचों की जनसंख्या कनाडा में कम है और वोट बैंक की तरह चुनाव में असर डालने में सक्षम नहीं है। अब कनाडा में विपक्ष के नेता पियरे पोलीवरे ने भी यह साफ किया है कि इतनी बड़ी डेमोक्रेसी भारत पर इल्जाम लगाने से पहले justin trudeau को पुख्ता सबूतों का इंतजाम कर लेना चाहिए था।
तेईस जून उन्नीस सौ पचासी को एयर इंडिया के फ्लाइट नंबर एक सौ बयासी में ब्लास्ट हुआ था। इस विमान में बम फिट करने का काम बब्बर खालसा के आतंकियों ने किया था। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ ने इसकी जानकारी भी कनाडा की खुफिया एजेंसियों को दी थी और कनाडा की खुफिया एजेंसियों को भी इस ब्लास्ट से पहले ही जानकारी मिल गई थी, लेकिन इसके बावजूद भी कनाडा की खुफिया एजेंसियों ने इस बम ब्लास्ट को होने दिया। बीस सालों तक इस मामले की जांच चली और जांच में तेरह करोड़ रुपए खर्च हुए। उसके बाद जब कनाडा की खुफिया एजेंसी के खिलाफ रिपोर्ट बनी तो कनाडा की खुफिया एजेंसी ने भी माफी मांगी थी। यह ब्लास्ट एयर इंडिया की फ्लाइट नंबर एक सौ बयासी में हुआ, जिसको एम्परर कनिष्क भी कहते थे। इस विमान में ब्लास्ट अटलांटिक महासागर के नौ किलोमीटर ऊपर हुआ था। आयरलैंड के समुद्री तटों पर बाद में हादसे के अवशेष मिले थे। हालात इतने दर्दनाक थे कि कुछ लोग ब्लास्ट से जिंदा बचकर समंदर में गिरे, लेकिन तैरना नहीं आने की वजह से वो डूब कर मारे गए। खैर, जिम्मेदारी दिखाने वाली कनाडा की खुफिया एजेंसी की लापरवाही इसके लिए जिम्मेदार थी। और यह दुख की बात है कि कनाडा के वर्तमान प्रधानमंत्री justin trudeau ने भी अपने देश के इतिहास से कुछ सबक नहीं लिया और सीधे गैर जिम्मेदारी वाला बयान जारी कर दिया।
justin trudeau के दोहरे मापदंड के सबूत एक नहीं कई हैं। जहां भारत पर आरोप लगा रहे हैं, वहीं चीनी मूल के कनाडाई नागरिक की कनाडा की धरती पर हुई हत्या पर चुप्पी साध रखी है। ऐसा माना जा रहा है कि चीन के नागरिक की हत्या चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के इशारे पर की गई है।
कनाडा की न्यूज वेबसाइट काउंटर सिग्नल की रिपोर्ट के मुताबिक हरदीप सिंह निज्जर के हत्याकांड की जांच जो एजेंसी कर रही है, वही एजेंसी चीनी मूल के कनाडाई नागरिक की जुलाई दो हज़ार इक्कीस में हुई हत्या की जांच कर रही है। दो साल बीत जाने के बाद कनाडा इस हत्याकांड का खुलासा नहीं कर पाया है। आरोप है कि चीन की सत्तारूढ़ कम्युनिस्ट पार्टी ने इस कनाडाई नागरिक की हत्या करवाई थी। इस चीनी मूल के कनाडाई नागरिक का नाम वेई हू था और वो चीन छोड़कर कनाडा में बस गए थे। भारत सरकार के टॉप सूत्रों के हवाले से एक खबर यह भी आई है कि कनाडा से सबूत मांगे जा रहे हैं, लेकिन कनाडा के डिप्लोमेटिक चैनलों की तरफ से कोई जवाब नहीं आ रहा है। ऐसा लगता है कि जैसे ट्रूडो के पास इस संबंध में कोई जानकारी ही नहीं है। ट्रूडो की यह बेपरवाही कनाडा की बेइज्जती का सबब बन रही है। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने हाल ही में कनाडा का दौरा किया। इस दौरान ज़ेलेंस्की ने कनाडा की संसद को संबोधित भी किया। ज़ेलेंस्की के संसद में संबोधन के दौरान द्वितीय विश्व युद्ध का हिस्सा रहे एक पूर्व सैनिक यारोस्लाव हुंका को यूक्रेनी नायक के तौर पर सम्मानित किया गया। हुंका ने यूक्रेन की तरफ से रूस के खिलाफ युद्ध लड़ा था। इस दौरान कनाडा के सभी सांसदों ने हुंका का खड़े होकर अभिवादन किया। हालांकि बाद में पता चला कि हुंका ने हिटलर की नाजी सेना में भी अपनी सेवाएं दी। जैसे ही यह जानकारी सामने आई तो हंगामा हो गया। आलोचनाओं के चलते कनाडा की संसद के स्पीकर ने रविवार को घटना पर माफी मांगी। उन्होंने कहा कि मैं ये साफ करना चाहता हूं कि कोई भी सांसद या यूक्रेनी प्रतिनिधिमंडल इस बात से वाकिफ नहीं था कि जिसका सम्मान किया गया वो हिटलर का सिपाही था। स्पीकर ने यहूदी समुदाय से भी विशेष तौर पर माफी मांगी। उम्मीद है कि जल्द ही ट्रूडो भी भारत से माफी मांगकर दोनों देशों के रिश्तों को बेहतर करने की तरफ ध्यान देंगे।
शिवलिंग के आकार का एक पर्वत।